दोस्तों नमस्कार, मैं राहुल राय प्रजापति आज गोरखपुर में जो एक बीभत्स हत्याकांड हुआ है, मनीष प्रजापति जो कि हमारे समाज का भाई, एक नवयुवक जिसकी अपने परिवार का जीवन यापन और जो है भरण पोषण करने के लिए वो नौकरी करने के लिए गोरखपुर में जो नौकरी कर रहे थे, उस नौकरी के दरमियान कुछ दबंगों ने तानाशाही के चलते हमारे भाई को, मनीष प्रजापति को मौत के घाट उतार दिया। आज जैसा कि मैंने आप सभी से अपील कर कहा था कि मैं जनपद जालौन में, बुंदेलखंड के जनपद जालौन में मनीष प्रजापति को न्याय दिलाने हेतु कुछ बिंदुओं पर अपनी मांग रखते हुए मैंने जिलाधिकारी के माध्यम से राज्यपाल उत्तर प्रदेश, मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश को ज्ञापन सौंपा है और ज्ञापन सौंपकर मैंने मांग रखी है कि मनीष प्रजापति के हत्यारों को फांसी होनी चाहिए। मैंने मांग रखी है कि अभी तक आप मुख्यमंत्री जी से मैंने निवेदन किया है ज्ञापन के ज़रिए कि अभी तक जो भी घटनाएं इन समाजों के साथ होती रही हैं, उन समाजों के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने अभी तक कोई भी ठोस कदम नहीं उठाए हैं। तो मैंने उनसे गुजारिश की है कि ज्ञापन के ज़रिए कि आप जो है अभी तत्काल जो मनीष प्रजापति गोरखपुर का जो मामला है उसमें निष्पक्ष रूप से संज्ञान लीजिए और दोषियों के खिलाफ पूर्ण कार्रवाई कीजिए, निष्पक्ष कार्रवाई कीजिए, आर्थिक मदद दीजिए। मैं चाहता हूं कि परिवार, चूँकि वो ऐसे गरीब परिवार से आता था और वो एक मॉडल शॉप पे, बरदानी मॉडल शॉप क्या करके नाम है, रामगढ़ ताना जो है ताल थाना क्षेत्र के अंतर्गत एक बरदानी मॉडल शॉप आता है। उसी मॉडल शॉप के अंतर्गत, उसी मॉडल शॉप में ये जो काम करते थे हमारे भाई मनीष प्रजापति, और उसी मॉडल शॉप में उनकी मृत्यु हुई है। मारपीट बहुत जघन्य जो है उनके साथ ये घटना हुई है और बहुत बीभत्स तरीके से उनको, उनके साथ ही उनकी इस घटना को अंजाम दिया गया, उनको मौत के घाट उतारा गया। तो मैंने, चूँकि वो अपने परिवार का भरण पोषण करने के लिए गोरखपुर आए थे, वो मूल रूप से रहने वाले मध्य प्रदेश के रीवा के रहने वाले थे और रीवा से चलकर वो यहाँ काम करने आए थे गोरखपुर, और क्या पता था उन्हें, उस लड़के को क्या मनीष को पता था कि वो जो है अपना जो है भरण पोषण करने के लिए गोरखपुर में आए हैं तो गोरखपुर से वो कभी वापस लौट के नहीं जाएगा। दोस्तों, आज मैंने ज्ञापन के ज़रिए ये भी मांग की कि पीड़ित परिवार को, चाहे वो मध्य प्रदेश का हो चाहे भी किसी प्रदेश का हो, यदि उसका बेटा गोरखपुर में पुलिस प्रशासन की नाकामी और सरकार की नाकामी के चलते दबंगों की मनमानी की भेंट चढ़ गया, दबंगों की तानाशाही की भेंट चढ़ गया, तो सरकार उसे मुआवजा दे, सरकार आर्थिक सहयोग दे। जैसे सरकार मनीष गुप्ता हत्याकांड में उनकी पीड़ित पत्नी को, उनके बच्चे को न्याय हेतु, न्याय न्याय के लिए उन्होंने एक रूपरेखा तैयार की, जिसके जिसके बाद उन्होंने, योगी सरकार ने खुद सीएम योगी ने कानपुर में आकर ये घोषणा की कि वो मनीष गुप्ता की पत्नी को और उस हत्याकांड के मामले में उनकी पत्नी को सहयोग के रूप में सरकार की तरफ से 40 लाख रुपए और सरकारी नौकरी, ओएसडी कानपुर प्राधिकरण में ओएसडी पद पर नौकरी और बच्चे को निःशुल्क शिक्षा देने का उन्होंने वादा किया है। और जैसा कि मैंने देखा है कि अभी तक चाहे मुख्यमंत्री हो चाहे भी किसी किसी नेता ने अभी तक, किसी राजनेता ने अभी तक मनीष प्रजापति हत्याकांड मामले में अपनी प्रतिक्रिया नहीं दी है। तो मैं चाहूँगा आज का जो ये मेरा लाइव सेशन है वो सिर्फ इसलिए है क्योंकि मनीष को, मेरे भाई को मौत के घाट, मौत की नींद सुला दिया गया। अब उसका भरण पोषण उस परिवार का कौन करेगा? तो उस परिवार के लिए मैंने 50 लाख रुपए की मांग की है और मैंने मांग की है कि इनको एक सरकारी नौकरी दी जाए, इनके परिवार को एक सर, सरकारी नौकरी मिले, क्योंकि वो अकेला बेसहारा था, सॉरी, वो अकेला अपने परिवार का जो है सहारा था, उसी के बलबूते परिवार का भरण पोषण होता था। अब उस परिवार में चूँकि कोई है नहीं घर चलाने के लिए, अब मैं चाहता हूँ सरकार से मैंने ज्ञापन के जरिए अपील की है कि सरकार जल्द से जल्द इस मामले में त्वरित कार्रवाई कर आर्थिक सहयोग और जो है उनको, उनके परिवार को एक सरकारी नौकरी देने का जो है काम करे। और मैंने साथ में एक प्रकरण और भी उठाया है। मैंने उठाया कि अभी बीते 2020 में जब कोविड का समय चल रहा था, उस समय मैनपुरी में जब एक घटना हुई थी, मैंने आपसे उस दिन भी वीडियो के माध्यम माध्यम से जिक्र किया था कि मैनपुरी की घटना के बाद कोई भी राजनेता सरकार की तरफ से, आधिकारिक सरकार की तरफ से, योगी सरकार की तरफ से पीड़ित परिवार के पास नहीं पहुंचा है, ना ही किसी प्रकार का सहयोग दिया है। हाँ, सरकार इतना ज़रूर किया है कि उसी समय, उसी समकाल आ, विक्रम जोशी, जो कि गाजियाबाद के रहने वाले थे पत्रकार, उनकी भी हत्या कर दी गई थी कुछ अराजक तत्वों द्वारा। तो उनको न्याय स्वरूप सरकार ने आर्थिक सहयोग भी दिया, उनकी पत्नी को एक सरकारी नौकरी दी और बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देने का वादा किया। तो मैं सरकार से, मैंने इस ज्ञापन के माध्यम से ये भी जानने की कोशिश की है, ये भी मैंने उन्होंने उनसे पूछा है कि क्या आप ये जो सौतेला व्यवहार है ये कब तक सरकारें करती रहेंगी इन समाजों के साथ। ठीक विक्रम जोशी हत्याकांड के समय ये मैनपुरी की जो पांच लोगों को एक छोटी सी बच्ची समेत जिंदा जला दिया गया था, उसके बाद भी सरकार को, सरकार ने जो है प्रशासन को भी कोई चेतावनी नहीं दी, ना ही कोई निष्पक्ष कार्रवाई हुई। दबंगों ने पीड़ित परिवार को पूरी तरीके से दबाने का काम किया ताकि ये लोग न्याय के लिए जो है दर दर की ठोकरें खाएं। क्योंकि क्योंकि वो लोग समझते हैं, जो दबंग हैं, दबंग की परिभाषा ये है कि वो समझते हैं कि ये समाज कभी अपने हक के लिए लड़ाई नहीं लड़ेगा, जब लड़ेगा तो हम इनको दबाने का काम करेंगे। साथियों, हम लोग ये प्रण लें, जैसे आज मैंने यहाँ ज्ञापन दिया है, यदि तत्काल त्वरित कार्रवाई नहीं होती है, सरकार की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं आती है, तो आगे आंदोलन होगा और जमकर संघर्ष होगा। आप तैयार रहें मेरे दोस्त। इन्हीं सब बातों के साथ मैं राहुल राय प्रजापति अपनी बात को विराम देता हूं। जय हिंद, जय प्रजापति, नमस्कार।